Hello everyone, welcome to Telugu One Academy So, इरोजु मनम बलास्टिक मिसाल मरियो क्रूस मिसाल का दिफ्रेंशेशन गूँँची नेच्को बोतुना So, बलास्टिक मिसाल अन्टेंटी, क्रूस मिसाल अन्टेंटी, वतलो ए रगमेनन फ्यूल यूजेस्ताम ए रगमेन जेट इंजन लेदा, रोकेट इंजन यूजेस्ताम। इरोजु मनम पोइंट बाइपोंट डिसकुच जेस्ताम। इरोजु मनम, फर्स्टिक इंग इस आवर बलास्टिक मिसाल। बलास्टिक मिसाल वाईट इसमेरि इकड लोग चूसनाँ डैते इधि उक को अगा कॉंटिनेंट नूँची उँखो वेलाडानकी यूज जेस्ताम। उको कॉंडेंट उन्ची उनको कॉंडेंट मेरी फिगर लोगा नंक चूस उन्टे इदी आउटर अट्मोस्पेर अंटे एर्थ लो उन्ना अट्मोस्पेर नी दाट कोनी स्पेस लोड उन्ची मल्ली अर्थ पाईकोच्छे नि एड़त लोगन अटमोस्पेर दाट कोनी, के स्पेस के लिए मल एर्थ कोच चिंदी मल इकट जूँँदे, स्टेज वन, मल इस्टेज टू, मल इस्टेज त्री, स्टेज फूर, स्टेज फाइ मल इकड़ा, दिफेरेंट लोड्स, पेलोड्स अंटे डिफ उकटे सारी multiple bombs ने रिलीजे से capacity बलास्तिक मिसल्स की उन्टोंदे तो दिनकों चिंकों जम जुदा So, about ballastic missiles Ballastic missile follows a ballastic trajectory that is parabolic trajectory अन्मादा Parabolic trajectory अंटे इला space locally अक्कर्णन से किन्दी कोच्चे सुन्दे To deliver one or more warheads on a predetermined target अंटे उका predetermined target अगर की उकटी लेधा multiple payloads अंटे multiple bombs नी वदल लानकी मनँ Ballastic missile ने वारता हम A ballastic trajectory is that path of object that is launched but has no active propulsion during its actual flight अंटे इपडु इकन मिकनन फिगर चुपिच्चा So, इककर जुदा अंटे इककर दाकम प्रोपल्शन हुंदी अंटे, okay, fuel injection हुंदी आधांधो नी pressure दी शेसको नी इककर दाकेल पेंदी आधर वाथ इककन उंच इमी केट्वांडी force लेधा gravitational force ज्वारा ने अधी propulsion है अंटे, move out तु किंदिक उस्तुंदी दानरदम ballastic अंटामन माटा so next consequently, the trajectory is fully determined by the given initial velocity effects of gravity, air resistance and motion of earth that is, coriolisis force अंटे, किंदिक बड़तु नप्डु अप्डु अप्रिक्शनल force ज्वारा कानी वंदी earth rotation ज्वारा कानी वंदी deflection वारा कानी वंदी so deflection वारा दानियों का trajectory लेद final destination अधी decide होतु नप्डु ने so next to them types of ballistic missile so ballistic missiles वारा टाइप्स कुड़ा हुँँँड़ा हुँँए अंटे दूरम मेलतु हुँँँद नपन दानबटी 3 types of ballistic missiles वारा short range, medium range and long range so short range लो distance वारा 300 km ज़ए 1000 Km वरारा गियो medium range वारा गियो maximum 3500 Km intermediate range वारा medium कुणनू intercontinental वारा इंटर कॉंटिनेंटर फिए पांटिनेंटेंटी के वेलाणनी intercontinental ballistic missile वारा आर रुण्डित माझेलो मनें की इंटर्मेड रेंज उन्टोंदे यादि 3,500 नुँची 5,500 km उन्टोंदे दीन की मिंची आंटे 5,500 km की मिंची ना डिस्टेंस आउते दाननी इंटर कॉंटिनेंटल बलास्टिक मिसाइल आंटाम इंटर्मेड आंटे पितिन्द आटमोस्फियर लोने खुर्ज आवडाननी क्रूस मिसाइल अंटाम प्लेस बलास्टिक मिसल लो हें मैंदी मनम फ्यूलोक का दकर उदलेस्थाम अटे बाइट आटमोस्फियर केलिन दरबाता दान केम फ्यूल हूंड़गू डाइट वेशन द्वारा, कोरिया ओलसी स्फोर्ट द्वारा आज डेसनेशन केल पूतनी काने क्रूस मिसल स्टाटिंग पॉइंट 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 अगा दान की फ्यूल सिस्टम अने थी कच्छतांगा आवाली इपुड बनाम फर्स क्रूस मिसल को चूदाम तरवाता एक क्रूस मरियू बलास्टिक मिसल कला डिफरेंट सेंटो कोड़ा क्लेर गाचूताम सो क्रूस मिसल केचूदांगे इथी पान अत्मोस्पियर, इस लेयर इप अवार अवर अत्मोस्पियर क्लेया सो इकड गेल ते रेडार अने टीटेक्ट चलहुँ उके तो रेडार बैलासिक ट्राजेक्ट्री लेडार इकड़ दाख़ डेटेक्ट जेस्थुँदे आ तरवाद एम होते हैं इपड़ क्रूज मिसाल होंदे क्रूज मिसाल इला कोद्धिवा मीद के लिए लोने माल्यमन आट्मोस्पेयल लोने मैग्सिमम् ट्रावेल जेसे हैं इमीड टार्गेट ने इकड़े हिट जेस्तुने सो आधर रेडार ने इन डिटेक्ट जेस्तुने कानी कानी आई स्पीड लो मनम डेश्ट्राई जेड़े अन्तीजी गादु ओके सो क्रूज मिसाल ट्रावेल जेन ने मोत्तम गूड़ा आत्मोस्पेयर लोने ट्रावेल जेन इकानी बालास्टिंग मिटल आउटर स्पेस के लिए मल्ली अर्थ को सुने आ तेडान मिर गमन चाले So, next के लाम So, types of cruise missile Types of cruise missiles is based on speed Based on speed Hypersonic, Supersonic and Subsonic Speed of sound तो compare रहे सु मनाम three types जेसा हैं Hypersonic, Supersonic and Subsonic Hypersonic लो max speed 5 And a 5 times of speed of sound Supersonic low max speed 2 to 3 And a 2 to 3 times the speed of sound Subsonic low max speed 0.8 So, दीन लो हुना different versions मना मिकरण प्रोवाइड जेराम जरिगेंदे Examples For example, Supersonic low Brahmos missile Okay Brahmos 2 version Subsonic low Nirbaya missile systems Supersonic low Brahmos Hypersonic low Brahmos 2 So, यी difference AA speed की AA missiles हुना है Especially Cruise missile सुनायो वाटनी मिरोक्सर गमनिचाली So now What is the major difference between The ballastic missile And the cruise missile So, ballastic missile We have seen That it travels Outer space It travels If this is earth It travels outer space Cruise missile travels Within the earth Isn't it And we have also seen They have a different Technology For themselves Okay What is that technology? Let's see Ballastic missile is propelled Only for a brief duration After launch And This means It will propel Fuel Next Similar to a rocket engine Ballastic missile Obviously We have to push gravity To push space To push space Locally Mally Kind When What is that engine Use Obviously Rocket engine Use Use Obviously Rocket engine But Cruise missile Atmosphere atif दिरूत हो भी कि अजिन दैनिके महन हम जह उचेत इंजन वचेत enf Currently a major difference , that ballistic missile uses rocket engine and cruise missile uses the jet engine is one of your major point to remember, so next long range missiles leave the earth atmosphere and reenter it the flight part is within the earth atmosphere low precision as it is is unguided for the most of its path and its trajectory depends upon gravity, air resistance, coriolisis force. तीन अरत्त में एंटांडी? पुर्ईस मेसाईलो इदे पिरिषीषन हो उट्वोंड़ू है प्रिशिषर अंटे कि रखेट नी फिक्स जह से एक कर्यागता पॉइंट के लगिपोधगूने क्रूज मिसल तरजेक्टरी एक लेफ से शिफ्ट्टाइड हो तो तो तरजेक्टरी एक यह दो तो दिलावा एक जाए जिकल बाटतुंदुटु नए दि प्रिशिशन ने दी मी को बालाश्टिक बालाश्रिमिसल लो एक कोगा उट दू करनि कुरूस्मिसल प्रिशिशन is very high. So now, difference between ballast missile and cruise missile, can have very long range, there are many ranges, that range is 15 km वर गुड़ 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 गुड़ु The range is small, below 500 km, and need to be constantly propelled to hit the target with high precision. So which has the longest range, my friends? The range is the longest range, the ballistic missile is the longest range, and the target is the highest capacity, and the cruise missile is the highest capacity. Heavy payload carrying capacity, obviously, but the cruise missile is the highest fuel, and the heavy load is the highest capacity, so the load capacity is very small, payload capacity is limited. You can carry multiple payloads, I will show you the diagram, so here is the ballistic missile, the ballistic missile is a payload, and there are different payloads, and different targets that hit the capacity, the ballistic missile has a single target and a single bomb, so usually carries a single payload, so develop primarily to carry nuclear warheads, primarily nuclear warheads, developed primarily to carry conventional warheads. The example of Prithviye defense system, or Agni defense system is your example for ballistic missile, for cruise missile, your example is Brahmos missiles, Brahmos missiles. So, now, we will talk about a lot of important topics, we will talk about missiles, we will talk about missiles, so, there is a convention, missile technology, missile technology, control regime, regime, this is what we will talk about. This is G7 countries, is formed in the year 1987, what are these G7 countries? Those are highly industrialized countries, such as USA, UK, Canada, France, Germany, and Japan and Italy. These 7 countries are, we can control missile technology, as well as the missile technology, we can control which is the highest, in the year 2000, militants, or destruction, so we can control the technology, which is a convention, and that is the beginning of a convention, because we have promised, there is a group of countries together, that we never do this technology, especially militants, so we will always do this promise, जरूतु नर्माड़ा तो इंद लो इस त्रीटी ओच्छेसी लीगली बैंडिंग कादु अंटें मीरोका सारी इंटलो जॉइन अवत्ते है कच्छटग मिरो दानिक कट्टु बड़िए उन्डालनना 820 कोश्चन लेदु अकड़ा इस यूर नौत लियाबल फर देम इस नौ बाट लीगली बाट बैंड मिरो दें लोगर्ण बागुन आप दिन लोग अप्लेस पॉइन अंटे मिरो प्लेस पॉइन अन्द का एंट्स पॉइन अइंपलेस पॉइन अगया इंग पांट का थे लिगलीन कंट्री टेफ्टि लाजए और चाहन जिए लिगकुलूझ ऐन no China, no China okay currently there are 35 members India अज़सेछी जाइना जरगा नियर 2015 2016 मने की फूल मेंबर्षीप होच्छी इन okay 2016 मने की फूल मेंबर्षीप होच्छी इना इंदेट जाइना जाइना जारणा जोड़ा होच्छी so every member is supposed to establish the national export control policies for ballastic, cruise, unmanned aerial vehicles, space launch vehicles, drones, remotely piloted vehicles, sounding rockets and underlying components and technologies प्रती कंट्री तेक्नोलजी नि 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 थ्री प्र आप्री वीजर बिर ने स decreeना बेन्टिक स्ट्रिक रस अ को one एकर कोई टेटेछोंगीी उसीamba घडने इसक्शनलोगा लान कोई बश zeggen भूर आपकोरीशिक भेस मनिडूड़ एकवारेंआब एंटॉ प्कारिशना मास्थोंणा इस्ट्रिक जरीजना में programs, potential contributions for the transfer could make to recipient development delivery systems for weapons of mass destruction, the potential transfer conflicts with the multilateral treaty, the credibility of recipient stated purpose for the purchase. So, what I am saying is that every country has five points. What is it? This technology is going to be every time you have to do it. So, these five points are the conclusion. That you are not using this technology transfer or technology to destroy any other country or any other civilians in the nation or beyond the nation. Manudisham no gaunudi, baidisham no gaunudi. Edwande destructions ki palu padamu anna dhanimi ee treaty ane haithi kattu padamu nam jari gindi. So, Nenimik Japano india hauch chay si 2ndi vela padhaar lo full membership ho ch chindu, 2ndi vela padhi hen lo dhani applaji jayetam jayaruki indhi 2ndi vela padhaar lo full membership. So, next. कि दो ग्योड बिलो अट्डी साफ मिसाइल तेखनोलजी एट्नोलजी एगा रच नायूनी जेप्तु दूनी हैं यूनूलोजी एट्ट्राइप्टोरी मेंटनु लोगवन वनदी लोग्री आफ क्रेंप्ष्टूर्पी उडिया क्यू वन संद्टिया एग क्या रच भूनलि आजीम कुरिंच काने बांदी, वीट मी दा, प्रिलिम्स कोईशन इला वस्तुंदे So, now, consider the following statements Ballastic Missiles are similar to Rocket Engines इपड़े जाओ कुना हम Ballastic Missiles are similar to Rocket Engines Yes Whereas, Cruise Missiles are similar to Jet Engines अदी करक्टे? Yes Generally, the accuracy of Cruise Missiles is low as compared to Ballastic Missiles इन्तक कुन्दे जाओ कुना हम Ballastic Missiles के accuracy एक्कोगा उन्डदू एंदु कंटे? Coriolsis Force नी बीट जेसकोनी Air Resistance नी बीट जेसकोनी मीत अन्नी रकाल of Forces नी बीट जेसकोनी एर्थुलो केंटर आओ तुन्टे? दानने के accuracy एक्कोगा उन्डदू काबट्टी, पॉयंट एंट अन्नी तप्पू So, generally, Ballastic Missiles are long range whereas Cruise Missiles are short range missiles Yes, इन्दक मुंदे मलाम differentiation slide लो जुसाम एम जुसाम? Ballastic Missiles योके range पन्नेंड वेल आइद वंदल किलो मीटल वरक कुड़ एलगल कुथे कानि Cruise Missiles योके range आइद वंदल किलो मीटल वरक के एलगल कुथे ता अनर्दम एंटनी? Ballastic Missiles की long range योंटनी? Cruise Missiles की short range योंटनी? अनर्दम So, इन पॉइंट कुड़ और करक्ट So, मन आंसरेम होतुँँँँँँँँँदी उकका वेला करक्ट अनर्दकुथे Which of the following is correct अनर्दुथे One and three होतुँँँदी Not correct अनर्दुथे Two होतुँदी इदी चाला-चाला important, my friends Exam रासेडबुड प्रती सारी गुड़तुपेट कुणदी Correct इच्याड़, incorrect इच्याड़ अधी मीर कनका चूड़को पोते मीको answer तेलिसी कूड़ा मीरोको मार्क लूजावड़म जरूतुदी Plus, negative marks लोके लड़म जरूतुदी अधी मातरम गवन इच्याड़ मेरो So, select the correct answer Correct answer What is the correct answer? Option one and three Option one and three So, thank you my friends इरोज मनम Ballistic missile and cruise missile गुणचे लसकुदाम So, thank you